जय माता दी दोस्तों, मैं हूं Rishi Rohit Sharma आपके साथ, और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे शुक्र का Bhav दो में कैसा फल होता है। तो दोस्तों, इस जो चर्चा है इसमें जो महानदियां बही हैं, वैसे तो सभी का योगदान रहा है, काफ़ी लोगों का योगदान रहा है, वो एंड में आपको स्लाइड में हम दिखाएंगे, पर जो महाविशाल नदियां बही हैं वो आपके सामने है। तो ये पिक्चर्स मैंने रैंडमली लगाई हैं और इसमें भूपिंदर सिंह जी, विकास वर्मा जी, डॉक्टर वीर सिंह जी, राहुल वर्मा, आचार्य अनीता शर्मा, कविता मतानी, एस्ट्रो कोमल, प्रीति जैन और सरिता पांडे जी, और भी बहुत सारे ऐसे शख्स जिन्होंने इसमें बहुत ही अच्छा कार्य किया है और उनका दिल से धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, हम शुरुआत करते हैं। बहुत सारी, ढेर सारी, लगभग 200 से ऊपर निशानियां हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप सीखना चाहते हैं तो जिन लोगों के नाम पीछे दिए गए हैं उनसे आप संपर्क कर सकते हैं और उनसे Jyotish सीख सकते हैं, या Kundli के लिए आप उनके साथ संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली जो निशानी है, जो संकेत है हमें मिलता है कि जब भी शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ऐसे जातक का जो मैरिड लाइफ होगी, मैरिड लाइफ ऐसे जातक की या जातिका की बहुत अच्छी होती है और उस उसकी मैरिड लाइफ में प्रेम बेशुमार होता है, समर्पण होता है और एक दूसरे की समझ होती है। जैसे कि आपने देखा होगा कई पार्टनर एक दूसरे की बातों को समझते नहीं हैं, पर इस केस में ऐसा नहीं होता। यहाँ पर ऐसे जातक को शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ऐसे जातक को देखा गया है कि कई बार अपने जो पर्सनल चीज़ें हैं ना वो छुपाता भी है, वो उनको सीक्रेट रखता है, खासकर अपनी बातें और खासकर यहाँ बेड की बातें या फैमिली लाइफ की बातें, तो वो इतनी जल्दी सब कुछ नहीं बता देता। तो ये एक बढ़िया चीज़ है, अपने सीक्रेट्स कम से कम कई बार लोगों से छुपाने भी चाहिए, क्योंकि जो शुक्र है, शुक्र प्रेम है, तो प्रेम हृदय में होता है तो फिर कुछ बातें दिल में ही रह जाती हैं और जो बाहर नहीं रिवील होती, और ये बहुत ही अच्छा सिम्टम है। यहाँ पर इस स्थिति में अगर हो तो घर का जो सोना होगा और धन की प्राप्ति होगी। यहाँ पर शुक्र जो है, कहा गया है कि अगर ऐसा जातक मिट्टी का कार्य करे, मिट्टी के शुक्र की वस्तुओं, शुक्र की चीज़ों का यानी कि उनका साथ रखे, उन, उनके कार्य करे तो काफ़ी धन और सोने की प्राप्ति होती है, और सोने का कार्य करने से मिट्टी की प्राप्ति होती है। <laughs> यानी कि अगर वो बृहस्पति की चीज़ों का काम करे तो उसको इतना लाभ प्राप्त नहीं होता। तो यहाँ पर आपके परिवार के सदस्यों के बीच में अगर कोई ऐसा देखा गया है कि कोई स्ट्रगल हो, कुछ मनमुटाव हो, तो शुक्र दो वाले लोग जो होते हैं, ऐसे लोग बहुत जल्दी कोशिश करते हैं कि घर में जो है तनाव जो कम किया जाए और घर में जो है प्रेम को इम्पोर्टेंस दी जाए, और कई बार वो समाधान करवाते हैं, हेल्प करते हैं, तो ये भी चीज़ बहुत अच्छी है शुक्र दो में। शुक्र दो वाले सबको साथ लेकर चलना पसंद करते हैं और ऐसा जातक जिसका शुक्र दो होगा उसको अपनी माँ का समर्थन भी मिलेगा, पत्नी का समर्थन भी मिलेगा, यानी कि चाहे वो चंद्रमा है चाहे वो शुक्र है, क्योंकि चंद्रमा की उच्च की एनर्जी है इस घर में, तो उसको कहीं ना कहीं लाभ प्राप्त होता ही रहता है। शुक्र दो में यहाँ पर एक जो है विचारणीय जो बात है वो ये है कि जो बच्चों का जन्म होता है कई बार देरी से होता है, पर ज़रूरी नहीं, और भी चीज़ें हमें देखनी चाहिए। और कई बार ऐसा जाता है कि अगर मंगल की चीज़ों का उपयोग करे तो बच्चे बहुत जल्दी हो जाते हैं। शुक्र दो में हो तो ऐसा जातक जो होगा वो ब्रांडेड चीज़ें जैसे कि शुक्र एक की तरह ही, तो वो अच्छे अच्छे सुंदर कपड़े पहनने का शौकीन होगा। और यहाँ पर ये भी हो सकता है कि कई बार अगर शुक्र खराब हो तो उसके जो विवाह शादी में देरी हो सकती है। और शुक्र के काम जो है वो अच्छे होंगे और गुरु के काम में से इतना लाभ, इतना प्रॉफिट वो नहीं कमा सकता। तो यहाँ पर गाय को जो है शुक्रवार को खिलाना जो हो शुभ रहेगा। क्या खिलाना है, क्या उपाय हैं, कुछ उपाय हमने सीक्रेट रखे हैं, कुछ निशानियां भी हमने सीक्रेट रखी हैं, सब कुछ नहीं बताया गया है। तो अगर, क्योंकि कई बार वो चीज़ों को अगर आप गलत इस्तेमाल करते हैं, गलत प्रयोग करते हैं, तो कई बार आपको या किसी और को हानि हो सकती है। तो यहाँ पर हमने मोटी मोटी बातें जो है वो डिस्कस की है। और अगर आपको सीखना चाहते हैं Jyotish तो आप इन लोगों से संपर्क करें और होरोस्कोप भी आप इन लोगों को दिखा सकते हैं। भावुक गीत, यानी कि कई बार ऐसा जातक जो होता है ना इमोशनल सैड सॉन्ग्स या सूफी संगीत का भी वो शौक रखता है, उनको शौक होता है कि सूफी म्यूज़िक सुनने का, सूफी संगीत सुनने का। और ऐसा जातक को चाहिए कि अपनी माँ और पत्नी के साथ हमेशा ही मजबूत संबंध बनाकर रखे, तभी ही शुक्र बढ़िया फल देगा। यहाँ पर देखा गया है कि ऐसे जातक को गुरु के रिश्तेदार जितने भी होते हैं वो इतना अच्छा फल, अच्छा साथ नहीं देते, हेल्प नहीं करते। पर ऐसे जातक को कहा गया है कि अगर मदद मांगे, अगर हेल्प चाहिए तो ऊपर वाले से मांगे और ऊपर वाला इसकी जो बात है अवश्य सुनता है। करेक्टर साफ हो, दिल साफ हो। और अगर ऐसा जातक ऊपर वाले से कोई चीज़ मांगेगा तो ऊपर वाला अवश्य ही देता है, चाहे उसमें थोड़ा सा विलंब या देरी क्यों ना हो जाए। ऐसा जातक को कई बार जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी होती है उसमें रुचि रखते हैं, या इनके घर में ऐसी फोटोएं पाई जाती हैं फ़ोन में, लैपटॉप में, जो वाइल्ड लाइफ फोटो फोटोग्राफी हो, इनको ऐसे वायरल वीडियोस जैसे कि आपने देखा होगा कि जो आजकल जैसे शेरों के आते हैं वाइल्ड लाइफ में या जिराफ, ऐसी फ़ोटोएं इनको पसंद होती हैं एलिफेंट्स की, या पोस्टर लगाए होते हैं।
और विवाह में ऐसे लोग जो होते हैं सोच समझ कर शादी करते हैं। सॉर्ट ऑफ शुक्र यहाँ पर एक डिप्लोमेट प्लेनेट भी है। डिप्लोमेट प्लेनेट मीन्स कि ये देखता है, क्योंकि शुक्र दो में है, तो यहाँ पर ये ऐसा जातक ऐसा देख के शादी कई बार करवाता है कि जहाँ पर उसको इन फ्यूचर प्रॉफिट मिले, यानी कि बड़े सोच समझ के विचार करके ये शादी करवाने वाले होते हैं, चूजी पार्टनर चूज करते हैं। और कई बार ऐसे जातकों की लव मैरिज भी होती है। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ये भी देखा गया है कि घर में देवी देवता के जो सजाने के पूजन के सामान सामग्री आदि यहाँ पर पड़ी होगी, क्योंकि शुक्र है यहाँ पर, तो ऐसा हो सकता है कि घर का जो मंदिर हो या कुछ सा उसमें ऐसी चीज़ें पड़ी हों जो श्रृंगार की, देवी देवताओं की श्रृंगार की हों। और जैसे कई बार होता है ना माता का श्रृंगार या पुष्पमाला या ऐसी कोई सुंदर सुंदर चीज़ें रखी हो, इतर आदि रखा हो, तो ये भी हो सकता है। यहाँ पर ऐसे जातक को उत्तर पश्चिम में ड्रेसिंग टेबल हो सकता है, यानी कि नॉर्थ वेस्ट में ड्रेसिंग टेबल हो सकता है। और ऐसे जातक को चाहिए कि जो इनके बच्चे होते हैं उनको ज़रा सॉर्ट ऑफ वो क्या आते हैं कि वो मॉडर्न सोच के होते हैं, आधुनिक सोच के विचारों वाले होते हैं। घर में कोई ना कोई ज़रूर ऐसा होगा जो आधुनिक सोच वाला हो, चाहे ये खुद हो, चाहे पत्नी हो, चाहे बच्चे हों। तो इसको चाहिए कि ज़रा उनको सप्रेस ना करे, तो let it be like that, तो वो अधिक अच्छा रहेगा। अगर यहाँ पर शुक्र खराब हो तो ऐसे जातक के कई बार after marital extra marital relations संबंध भी बनने के चांसेस होते हैं। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ससुराल से धन की प्राप्ति होती है, और अगर लड़की के हो तो वो तकरीबन जो अमीर घर होगा वहाँ पर जाती है, कि शुक्र लग्जरी है और आराम से वहाँ पर रानी बनकर रहती है। आलू की सब्जी, आलू के चिप्स खाने इनको पसंद होते हैं और कई बार ट्रैवलिंग के समय ऐसे जातक सबसे पहले जो है वो चिप्स लेते हैं, खरीदते हैं ताकि सफ़र अच्छा गुजरे, या मूवी वगैरह देखने जाएं तो वहाँ पर ये चिप्स का पैकेट उठा लेंगे। गाड़ी बस बस ट्रेन में सबसे पहले जैसे कि लिखा कि चिप्स खाते हैं और आगे चलते हैं। घर में किसी का नाम ईश्वर के नाम से होता है, ये हमने बुक में भी लिखी थी और ये बैटिंग काफ़ी हद तक लोगों ने कहा है जी ये जो निशानी है कि ये 99% ट्रू है। तो ऐसे जातकों के घर में कोई ना कोई ऐसा नाम होगा जो ईश्वर के नाम के साथ जुड़ा हो, तो वो बेनिफिशियल ही है। यहाँ पर अगर शुक्र खराब हो तो जातक की जो पत्नी होती है उसको यूट्रस के साथ रिलेटेड कोई समस्या हो सकती है और कई बार ये भी देखा गया है कि उसका यूट्रस कई बार रिमूव करवाना पड़ जाता है। तो ये जो है यहाँ पर एक नेगेटिव पॉइंट है। पर अगर ये जातक अपना शुक्र ठीक रखे और अपना करेक्टर भी ठीक रखे तो ऐसी चीज़ें बहुत ही उनके जो संभावनाएं हैं कम हो जाती हैं। पत्नी इसकी सुंदर दिखती है बिना मेकअप के, बिना मेकअप के भी इसकी ऐसे जातक की जो पत्नी होती है उसका चेहरा जो होता है उज्जवल होता है, तेजवान होता है। और कई बार देखा गया है कि वो खुद ही या तो उसने ब्यूटी पार्लर का कोर्स किया होगा या अच्छा खुद मेकअप करने वाली होगी, उसको ब्यूटी की, मेकअप की कुछ ना कुछ नॉलेज अवश्य होती है। विधवा औरत के साथ ऐसे जातक को रिश्ता नहीं बनाना चाहिए। विधवा औरत के साथ किसी भी तरह का जो अधिक गहरा लिंक है वो ऐसे जातक को खराबी क्रिएट करेगा और प्रॉब्लम्स आएंगी। ऐसे जातक को कभी भी किसी की पीठ पीछे या चुगली नहीं करनी चाहिए, लोगों की नेगेटिव बातें नहीं करनी चाहिए। खाना नंबर दो हमारा मुख है, हमारी वाणी भी दर्शाता है। तो ऐसे जातक को नेगेटिव चीज़ें किसी के बारे में बोलना, किसी की पीठ पीछे उसकी बुराई करनी, इन चीज़ों से बचना चाहिए। हमेशा ही सच बोलने का प्रयास करना चाहिए। तो यहाँ पर जो शुक्र है खाना नंबर दो में काफ़ी अच्छा फल ऐसे जातक को देगा। मंगल की मदद लेनी चाहिए जब भी हो, मंगल की चीज़ें जो कंज्यूम करे। कुछ चीज़ें हमने नहीं बताई, पर एक एग्जाम्पल के तौर पर जैसे सुबह उठकर अगर शहद थोड़ा सा एक बूंद शहद अपनी जीवा पर लगाए तो काफ़ी इसको अच्छे फल मिलते हैं। खाना खाने के बाद सौंफ खा सकता है, सौंफ का प्रयोग कर सकता है, तो ऐसे में भी काफ़ी अच्छे फल की प्राप्ति होती है। तो मैंने कहा है कि सभी चीज़ें यहाँ पर नहीं बताई गई हैं, कुछ चीज़ें जो हैं वो एक सीक्रेट रूप में, हिडन रूप में भी बताई जा सकती हैं या नहीं बताई जा सकती। तो यहाँ पर होम्योपैथिक दवाओं का अधिक से अधिक जो है इसको फल प्राप्त होता है। तो अगर ऐसे जातक को कोई परेशानी आ रही हो तो होम्योपैथिक दवाइयों का भी प्रयोग कर सकता है। होम्योपैथिक के साथ साथ मैंने देखा है कि आयुर्वेदिक दवाई खासकर जो जड़ी बूटियाँ होती हैं वो भी इस जातक को काफ़ी लाभ देती हैं और वैसे इस जातक को इन चीज़ों की नॉलेज होती ही होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरा एक दोस्त है, यहाँ पर शिशु के बच्चों की बात करें तो उसका जो जैसे कि पीछे हमने बताया कि ऐसे जातक की नर औलाद में कमी होती है, तो वो ज्योतिषी है और उसके दो बेटियां हैं, उसने उपाय किए हुए हैं और होपफुली शायद उनके तीसरा जो है औलाद वो बेटा हो। तो कहीं ना कहीं जो उपाय हैं वो काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं। तो ऐसे जातक को पहले ही उपाय करके रखने चाहिए। पर आजकल के युग में चाहे बेटा हो चाहे बेटी हो, उसमें कोई फ़र्क नहीं है और उनको ही अपना बच्चा समझना चाहिए और इक्वल समझना चाहिए और उनसे पूरा प्रेम करना चाहिए। ससुराल धनवान होता है, जैसे आगे बता ही दिया है। अगर लड़की की Kundli में हो तो धनी परिवार में शादी होने के योग होते हैं और ऐसे जातक को भगवान से ही मांगना चाहिए, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना चाहिए। शुक्र खाना नंबर दो में हो और अगर ऐसा जातक शेरमुखी मकान में रहता है तो कामकाज की दिक्कत, लड़ाई झगड़े, सेहत की समस्याएं आ सकती हैं। वैसे ऐसे जातक का कहा गया है कि बुढ़ापे तक अच्छा ये कामकाज भी चलता रहेगा और ये खुद भी अच्छा बनकर रहेगा। ऐसे जातक को हमेशा ही अच्छा बनकर रहना चाहिए, अपने आप को अप टू डेट रखना चाहिए, अपने आप को खुद को अप टू डेट रखिएगा तो यहाँ पर शुक्र भी अच्छा रहेगा और पैसे की धन की कोई कमी भी नहीं होगी। ऐसा देखा गया है कि ऐसे जातक के घर में कृष्ण जी की मूर्तियाँ बहुत देखी जाती हैं और कई बार राधा कृष्ण की फोटो भी नॉर्थ वेस्ट में देखी गई है। शादी प्रेम विवाह भी हो सकता है। मोस्टली ऐसे जातक जो है लव मैरिज करवाते हैं, अपनी पसंद का लड़का या लड़की को घर में लेकर आते हैं। और अगर ऐसा जातक बाहर किसी औरत के साथ या अगर लड़की हो तो किसी बाहर किसी लड़के के साथ कोई संबंध बनाने लग पड़े, गलत काम करने लग पड़े, तो यहाँ पर शुक्र बिल्कुल ही खराब हो जाता है और जिसकी वजह से मानहानि हो सकती है या आगे बच्चों में विघ्न आ सकता है। जब कोई भी व्यक्ति यहाँ पर शुक्र खराब कर लेता है तो इसको कई बार किसी चीज़ की एडिक्शन भी हो जाती है और उसे कई बार ऐसा महसूस होता है कि वो अनजाने में ही किसी की ओर अट्रैक्ट हो रहा है। तो यहाँ पे शुक्र अगर ख़राब हो जाए तो वो एक तरह की किसी और के प्रति एक बहुत भयंकर एडिक्शन देता है। आपने देखा नहीं कई बार ऐसे लोग जैसे शादीशुदा होने के बाद भी अपने बच्चों को छोड़कर भाग जाते हैं, ये भी हो सकता है। सोने के काम करने से बचना चाहिए, यानी कि बृहस्पति के यहाँ पर वो सोने का काम कंप्यूटर ने किसी और वे में लिख दिया, पर बेसिकली जो बृहस्पति के काम हैं वो कहे गए हैं। और वैसे भी सोने के कामों से बचना चाहिए, ऐसे ज़्यादा को दिन में नहीं सोना चाहिए अधिक। अगर कर्ज हो तो उसे अपनी पत्नी के बालों में सोने का क्लिप लगाना चाहिए। ये शुक्र शे का उपाय है और यहाँ पर भी ये काफ़ी कारगर सिद्ध हुआ है, देखा गया है। नकली जवाहरात कभी भी नहीं पहनने चाहिए। आर्टिफिशियल ज्वेलरी ऐसे जातक को कभी भी नहीं पहननी चाहिए और अवॉइड करनी चाहिए। गाल सुंदर गुलाबी और चमकदार होते हैं। ऐसे जातक के जो गाल होंगे वो काफ़ी सुंदर और चमकदार होंगे और चेहरा जो होगा वो भी लश्रस होगा। विभिन्न रंगों के चश्मे पहनने की ऐसे जातक को आदत आदत होती है। तो ऐसा जातक अलग अलग तरह के कंपनी के या अलग अलग तरह के रंगीन चश्मे जैसे आजकल चले हैं तो वो पहनने का भी शौकीन होता है। ऐसे जातक की पत्नी सुंदर होती है और जातक खुद काफ़ी पढ़ा लिखा और समझदार होता है और ऐसे जातक को घर में खीर बनाने की आदत होती है। या देखा गया है कि ऐसा जातक कई बार खीर खाने का भी शौकीन होता है। गाड़ी ऐसा जातक कई बार तेज़ चलाता है और रैश ड्राइविंग, फास्ट ड्राइविंग का ऐसे जातक को कई बार शौक होता है। गाड़ी अपनी ये जल्दी बदल लेता है, अगर शुक्र अच्छा हो तो काफ़ी सारी गाड़ियाँ भी देखी गई हैं। और हर काम में चुस्ती चालाकी और सफाई से करता है। थोड़ी क्लेवरनेस, कनिंगनेस होती है बातों, जैसे मैंने पहले बताया कि सीक्रेट्स भी रखते हैं, कहाँ पे कौन सी बात करनी है और कैसे करनी है, ये दाव पेच ये सारा कुछ जानता होता है। कई बार ऐसा देखा गया है कि ऐसा जातक जो है आलूओं का व्यापार करने वाला भी होता है। हेडफोन ऐसा जातक बहुत प्रयोग करता है, कई बार हेडफोन लगाकर गाने सुनता रहता है और कई बार गाने सुनने काम करने के साथ साथ ये खुद भी गुनगुनाता रहता है।
ऐसे जातक को शुक्र खाना नंबर दो में हो तो देखा गया है कि ऐसा जातक दूसरों की शिकायत बहुत जल्दी करेगा। ऐसे जातक को आदत होती है कि कहाँ जहाँ पे ये डिससेटिस्फाइड हो तो दूसरे जातक की हायर मैनेजमेंट के पास जल्दी से कंप्लेंट कर देगा। हर किसी की शिकायत करने की आदत अगर हो ऐसे जातक को तो ये भी शुक्र के मीन्स के बुरे फलों की तरफ इशारा करता है। पत्नी काम करे, घर से काम करे तो अच्छा है। और ऐसे जातक जो होते हैं वो सलाह देने वाले होते हैं और उनकी सलाह जो होती है वो औरतों को बहुत अच्छी लगती है। औरतें काफ़ी आती हैं इनके पास सलाह लेने, मशवरा करने, और कई बार ऐसे जातक औरतों का गुरु भी बन जाता है। वैसे तो बृहस्पति दो के लिए कहा गया है, पर शुक्र दो में भी, शुक्र भी एक गुरु है तो औरतों का गुरु भी बन जाता है। आराम पसंद होता है, लग्जरी लाइफ जीने वाला होता है और इसकी पत्नी भी लग्जरी लाइफ जीने वाली होती है और लग्जरी को पसंद करती है। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ऐसा जातक सबसे पहले अपना सोचेगा, यानी कि अपने आराम का, ऐश का, और फिर किसी का काम करेगा। अगर आप उसको कुछ कहेंगे तो पहले ये सोचेगा कि जैसे कई बार आपने देखा होगा बच्चे थे, हम जब छो, छोटे बच्चे थे ना तो पापा हमें कहते थे कि यार कई बार बाहर से सामान ले आओ, तो हम कहते ना साइकिल नहीं मैं स्कूटर ले जाऊँ। तो इस तरह से ये जातक करते हैं कि यार अगर इनको कोई काम कहा जाए तो ये ईजी वे ढूंढते हैं उसको करने का मोस्टली। और शुक्र दो में हो तो ऐसा जातक कहीं ना कहीं किसी धार्मिक संस्था से भी जुड़ा होता है, जो कि इसके लिए अच्छा होता है, अच्छे सुझाव देने वाला होता है, अच्छी सलाह देने वाला होता है। और यहाँ पर शनि भी कई बार अच्छा फल देता है। ऐसा जातक कई बार किसी धर्मशाला के साथ जुड़ा होता है, उसका मेंबर होता है। घर में लड्डू गोपाल की मूर्तियां हो सकती हैं। और ऐसे जातक की पत्नी को बाल छोटे नहीं रखने चाहिए, सॉरी नहीं नहीं आया इसमें, यानी कि ऐसे जातक की पत्नी जितने लंबे बाल रखेगी उतना ही अच्छा है, उतना ही शुभ होगा। औलाद की समस्या हो तो खाने में Mangal की चीज़ों का प्रयोग करें, जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया है। विदेश योग होते हैं, विदेश में सेटलमेंट होने के चांसेस होते हैं। ससुराल से भी कई बार नहीं बनती, अगर शुक्र खराब हो तो गृहस्थी शुभ रहती है। अगर चाल चलन नेक हो, करेक्टर सही रखे तो दूध बेचने के काम से भी लाभ होता है। और यह ऐसा जातक ऐसा होगा कि जो अपनी मेहनत के दम पर कुछ ना कुछ बन जाएगा, यानी कि अगर पिता से माता से कुछ नहीं मिला तो ऐसा जातक खुद अपनी मेहनत से भी राजा बन सकता है। ऐसे जातक को धन के लिए मिन्नतें नहीं करनी चाहिए, धन खुद ब खुद आ जाता है। लक्ष्मी खुद ब खुद, क्योंकि खाना नंबर दो में बैठा है शुक्र तो आती है। और ऐसे जातक को मोस्टली देखा गया है कि कम मेहनत किए काफ़ी अच्छे फल प्राप्त होते हैं, रिजक की कमी नहीं होती, रिजक चलता ही रहता है। जीवन में हर तरह का सुख समृद्धि को ये पाने वाले होते हैं। जीवन संगी इनका सुंदर होता है और इनकी केयर करने वाले होते हैं। और यहाँ तक भी दिखा है कि पत्नी कई बार इसकी काफ़ी दिलेर होती है और इसका साथ देने वाली होती है। पत्नी जो होती है वो नौकरी या कामकाज करने वाली भी होती है, तो पत्नी भी कई बार धन अर्जित कर लाती है।
नशे नहीं करने ऐसे जातक को। ऐसा जातक अगर किसी भी तरह के नशों में पड़ जाता है तो यहाँ पर शुक्र खराब हो जाता है। ऐसा देखा गया है, ये एक निशानी है कि ऐसे जातक के घर में ना कई बार ताकत की दवाइयाँ बहुत देखी गई हैं, चाहे वो किस प्रकार की भी हों, चाहे विटामिन मिनरल्स के कैप्सूल हों, तो वो भी आपको विचार करना चाहिए। गोचर में अगर हो, यहाँ पर वृश्चिक राशि में हो तो खाना नंबर दो जो घर का है, इसमें धन और शादी के लिए शुभ समय होता है। तो ये गोचर की बैठक है, थोड़ी सी हिडन वे में बताई गई है। जातक को अच्छा परिवार और समर्थन मिलता है। और शुक्र खाना नंबर दो के समय जैसे कि बताया है कि गोमुखी घर बहुत अच्छा होगा, अगर शेरमुखी मकान होगा तो मंदा फल देगा। विधवा या तलाकशुदा स्त्री के संबंध बर्बादी का कारण बनेगा। आगे हमने आपके साथ इस विषय पर बात कर ही ली है। तो यहाँ पर कुछ उपाय भी साथ में जो नॉर्मल आपको पता चल जाएंगे कि क्या करने हैं। गोचर में घर में दूध से बनी मिठाई, बर्फी आदि, चॉकलेट आते हैं। गोचर में मंगल साथ हो तो गाजर का हलवा भी आता है। अशुभ तो भगला भगत की तरह होता है। ध्यान दूसरी औरतों की ओर अधिक रहता है। अगर शुक्र यहाँ पर खराब हो तो दूसरों की पत्नी, दूसरों की बहू बेटियों की तरफ इसका ध्यान अधिक रहेगा। राहु के साथ तो अच्छा फल नहीं, पत्नी की सेहत की खराबी रह सकती है। पत्नी को कहीं ना कहीं जो पेट के साथ या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के साथ कोई ना कोई रोग हो सकता है। और सूफियाना अंदाज का होता है, सूफी संगीत सुनने वाला होता है, यानी कि कहीं ना कहीं ये इश्क और रूहानी इश्क दोनों, जिस्मानी रूहानी इश्क का शौकीन होता है। यहाँ पर ऐसे जातक को शुक्र को आ, सही रखने के लिए अपने जो कपड़े हैं साफ सुथरे पहनने चाहिए और अपने चरित्र का ध्यान रखना चाहिए। शराब, मांस, मीट इन चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। गौ सेवा करनी चाहिए और यहाँ पर जो गौ की सेवा करे उसके जो बिना सींग वाली गाय की सेवा करे। शुक्र दो में हो तो गाय का घी 200 ग्राम या 2 किलो जितना भी हो सके मंदिर में दान करें। ये गुप्त उपाय हैं, कुछ नहीं बताए गए, कुछ बताए गए हैं, ये सभी आप जानते हैं। जातक की आंखें खूबसूरत होती हैं, वाणी इसकी मीठी होती है, कई बार इसको सिंगिंग का शौक भी होता है, खेती की ज़मीन हो सकती है। शुक्र पर मंगल की दृष्टि हो तो अच्छा होता है। यहाँ पर ऐसे जातक की नर संतान होने के भी हंड्रेड परसेंट योग होते हैं। शादी के बाद अपने गले में ये बड़ा अच्छा उपाय है, अपने गले में अपने पार्टनर का सोने की चेन में, सोने के लॉकेट में नाम लिखवा कर धारण करें तो उससे भी काफ़ी अच्छे फलों की प्राप्ति होती है। लाल मिट्टी के गमले में आलू का पौधा लगा ले और इससे भी उसे नॉर्थ वेस्ट में भी रख सकता है तो काफ़ी अच्छे फल प्राप्त होते हैं। इंट्यूशन पावर ऐसे जातक की तेज होती है और कई बार ऐसा जातक अगर अचानक ही कुछ बोल दे तो कई बार वो पूरा भी हो जाता है। गायन का शौक होता है और ऐसा भी देखा गया है कि कई बार शुक्र दो वाला जो मुंह से बजने वाले साज होते हैं, जैसे बांसुरी होगी या कुछ भी ऐसे जो फूक मारकर या मुंह से या लिप्स को टच करके बजाने वाले जो कोई साज हैं तो वो भी बड़े अच्छे बजाता है। सैक्सोफोन हो गया, सैक्सोफोन तो बहुत रेयर होता है, और भी आप साज समझ सकते हैं। पत्नी सुंदर और कर्वी होती है थोड़ी सी, और ये चीज़ें हमने पहले भी डिस्कस की हैं। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो यहाँ पर ही ऐसा जातक चुम्बन करने का मास्टर ब्लास्टर होता है, होंठों का ख्याल रखता है, होंठ अच्छे होते हैं अगर लड़की के हों तो। पत्नी को घर के काम करने चाहिए और मोस्टली देखा गया है कि ऐसे जातकों की जो वाइफ होती है उसको किचन में कुछ ना कुछ बनाना अच्छा लगता है और घर को साफ रखना भी अच्छा लगता है। पहनावे का बहुत ध्यान देगा और हैंडराइटिंग सुंदर होती है, इत्र परफ्यूम फ्रेगनेंस का शौकीन होगा। विधवा स्त्री के साथ संपर्क नहीं रखना, औरतों का गुरु होता है, इश्क में सभी हदें पार करने वाला परवाना भी होता है। गौमुखी मकान शुभ, शेरमुखी अशुभ होता है। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ऐसे जातक को चौबारे पर या छत पर रहना काफ़ी अच्छा फल देगा और इससे इसको काफ़ी लाभ मिलेंगे। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ऐसे जातक की बीवी को नंगे पांव नहीं घूमना चाहिए। वैसे शुक्र दो में लिखा गया है पर छह में भी ऐसे ही फलों की प्राप्ति होती है। शुक्र के काम कॉस्मेटिक या लेडीज़ का जहाँ पर आना जाना हो, ऐसे काम जहाँ पर लेडीज़ का आना जाना हो, लेडीज़ के साथ संपर्क ज़्यादा बनता हो, वैसे काम ऐसे जातक को बहुत अच्छा फल देंगे। ससुराल पक्ष अच्छा मिलता है और लेकिन ससुराल वालों के लिए ये निकम्मा ही रहेगा। ससुराल वाले यही कहेंगे कि हमारा दामाद जो है वो इतना अच्छा नहीं है। काली गाय जो बिना सींग वाली है उसकी सेवा करे, माता लक्ष्मी को 200 ग्राम मुश्क कपूर चढ़ाए, बहुत ही खूब उपाय है। और स्पाउस को यूट्रस की स्वस्थ समस्याएं हो सकती हैं, उनका भी उपाय करे। दोस्त बहुत अधिक होते हैं, ऐसे जातक का फ्रेंड सर्कल जो होता है बहुत बड़ा होता है। कल्पना शक्ति ऐसे जातक की बहुत अच्छी होती है और दुश्मन ऐसे जातक के जल्दी नहीं बनते, अगर बन भी जाएं तो ऐसे जातक जो होते हैं वो अपने दुश्मनों से बदला नहीं लेते और ऑटोमेटिकली दुश्मन जो है दुश्मनी छोड़ देते हैं। ट्रेंड को फॉलो करने वाला होता है और यहाँ खुद एक ट्रेंड सेटर होता है। ऐसा जातक जो होता है अपनी गलती को जल्दी स्वीकार कर लेता है, पर अगर बार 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 इन्हें इनकी गलती के बारे में बताया जाए तो कई बार बैकफायर हो जाता है और ये गुस्सा कर जाते हैं। दूसरों को प्रभावित करने की कला इसके पास अधिक मात्रा में होती है, यानी कि बहुत सोच समझ के साथ अपना जो कार्य करता है दूसरों को इम्प्रेस करने का। बॉडी लैंग्वेज भी अच्छी होती है, आंखों से भी और ज़ुबान से भी। हर रोज़ सुबह उठकर मुंह पर यानी कि जीवा पर मुंह में शहद लगाना चाहिए। दूध में मक्खन डालकर मंदिर में दे। पत्नी कई बार ससुराल से अलग होने की बात करती है, जो कि नहीं करना चाहिए। वैसे शुक्र दो में हो तो ऐसा बंदा सारे परिवार को साथ लेकर शुक्र प्रेम है चलने वाला होता है। शुक्र बुध हो तो औलाद में देरी, कई बार गोद लिया बच्चा भी देखा गया है। तो ब्यूटी पार्लर के काम, और वफादारी के साथ अपने जो काम करे। बातूनी भी कई बार इस जातक देखे गए हैं, बातें भी बहुत करेंगे और चटपटी बातें करने वाले और छटपटा खाने वाले होते हैं। और कन्विंसिंग पावर ऐसे जातकों की बहुत होती है, बहुत जल्दी आपको किसी बात के लिए मना लेते हैं, कन्विंस करा लेते हैं। ऐसे जातक को चाहिए कि घर में ऐसी फोटो रखे जिसमें राधा कृष्ण हो और कृष्ण भगवान के चरण उसमें ज़रूर दिखते हों। दो में हो और पत्नी को स्वास्थ्य की समस्याएं हो तो चांदी का छल्ला दाहिने हाथ की छोटी उंगली में धारण किया जा सकता है। पूरा उपाय के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं और कोई भी उपाय गलत उपाय गलत वे में से ना किया जाए, सोच समझ कर विचार करके सारी की सारी Kundli दिखाने के बाद ही उपाय किए जाएं। नॉर्थ वेस्ट में कपूर रख ले तो भी अच्छा होता है। घर को साफ सुथरा रखे, नील खराब नहीं होने चाहिए। अगर नाखून खराब तो shukar को खराब यहाँ पर समझ लेना चाहिए। खुद को ये शीशे में अधिक देखता है या शीशा देखना पसंद करता है। देखने में भोला भाला लगता है, अंदर से काफ़ी चालाक होता है, शातिर होता है, कनिंग होता है। चंद्रमा यहाँ पर खराब यहाँ ट्वेल्थ House में हो तो विवाहित जीवन कई बार खराब हो सकता है और यहाँ पर सेपरेशन भी हो सकती है। अधिकतर डिज़ाइनर प्लेटें इनके पास बहुत होती हैं। डिज़ाइनर साफ सुथरी प्लेट में खाना पसंद करते हैं। क्रॉकरी के शौकीन होते हैं। अलग अलग तरह की प्लेट्स, क्रॉकरीज भी होती कहीं होती हैं। और ऐसा भी देखा गया है कि ऐसे जातकों के घर में जो फोटो वाले कप होंगे, जैसे क्रॉकरी के ऊपर कोई फोटो बनी होगी या कोई शील्ड मेडल जो क्रॉकरी टाइप में प्लेट में हो, तो वो भी इनके घर में देखा गया है। गालों में डिम्पल हो सकते हैं, या मैंने ये भी देखा है कि ऐसे जातकों के कई बार चिन्ह में डिम्पल होता है। हर चीज़ को एक यूनिक तरीके से, एक विभिन्न तरीके से, एक अनूठे तरीके से करने की इनमें चाह होती है और खुद को हमेशा ही भीड़ का हिस्सा नहीं बनाती है। हमेशा ही खुद को भीड़ से सेपरेट करने में विश्वास रखते हैं, एक अलग शाइन करना पसंद करते हैं। खाना नंबर दो में हो तो ये भी देखा गया है कि घर के जो राशन की चीज़ें होंगी, खाने पीने की वस्तुएं, वो ये काफ़ी एडवांस में स्टॉक करके रख लेता है। और पालक पनीर साग खाने का कई बार शौकीन होता है। मैंने ये भी देखा है कि कई बार गोचर में हो तो कोई ना कोई साग दे जाता है, पालक पनीर की सब्ज़ी मिल जाती है, घर में कोई पालक ले आता है, साग ले आता है, तो ये भी चीज़ें, मक्की का आटा आ जाता है, ये भी चीज़ें देखी गई हैं। थोड़ी हिडन है, मैंने बता दी, बात चल रही थी, यहाँ पर लिखा नहीं गया। ऐसे जातक किसी न किसी का झूठा खाना पसंद नहीं करते और ऐसे जातक को कभी भी किसी का झूठा नहीं खाना चाहिए। और ऐसे जातक अपनी प्लेट में किसी के साथ शेयर करना पसंद भी नहीं करते, साफ़ सुथरा भोजन करते हैं। करेक्टर भी इनको साफ़ सुथरा रखना चाहिए। जब भी पानी पिएगा गिलास से अपनी इंडेक्स फिंगर को उठा लेगा। कई बार ये भी देखा गया है कि ये भी इनकी आदत होती है। कई बार गालों या चिन्ह में डिम्पल हो सकता है, हमने जैसे पहले डिस्कस किया, होंठ सुंदर होते हैं और पाउट करने की भी इनको आदत होती है, फ्लाइंग किस देने की आदत होती है। इनको हर चीज़ में कुछ ना कुछ यूनिक या डिफरेंट चाहिए होता है। प्यार के भूखे होते हैं। प्यार इनकी कई बार स्ट्रेंथ बनता है और कई बार वीकनेस बन जाता है। तो यहाँ पे कई बार प्रेम में ये अंधे हो जाते हैं, वीकनेस बन जाता है और गृहस्थी खराब भी हो जाती है। और कई बार जो प्रेम है इनकी स्ट्रेंथ बन जाता है, इनकी ताकत बन जाता है। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो ऐसे जातक यानी कि अलग अलग तरह का आटा ट्राई करते हैं। वैसे तो पहले ज़माने में होता था कि आटा जो कनक जो पिसवाई जाती थी, आजकल तो वो वो पैकेट आते, वो बोरी आती पाँच दस किलो की। तो हर बार ये कुछ नया आटा, कुछ नई चीज़ ट्राई करेंगे। तो ऐसे जातक को ये भी मैंने देखा है। होंठ या ज़ुबान में से कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बजाना पसंद करते हैं, जैसे कि हमने पहले भी चर्चा में इस चीज़ को बात की है। सबसे पहले किचन में जाते हैं, किचन घर में आते हैं तो सबसे पहले किचन में घुसते हैं। और कई बार ऐसे जातकों को आदत होती है कि ऐसे ही डिब्बों को खोल के चेक करके फिर बंद कर दिया, पता नहीं इनको क्या मिलता है ऐसा करने से। दिन में एनर्जी चाहे जितनी मर्जी डाउन हो, रात को नाइट आउट के लिए तैयार रहते हैं। हिल स्टेशन जो होते हैं, खाना नंबर दो आपको पता है, पहाड़ी वाले इलाके, पहाड़ी वाले मंदिर इनको बहुत पसंद होते हैं और ऐसी जगह पर जाना ये पसंद करते हैं। आलू टिक्की, चिप्स, फ्रेंच फ्राइज खाने के शौकीन होते हैं। किसी को जल्दी ये भूलते नहीं, काफ़ी देर तक लोगों को याद रखते हैं और ख़ुद भी लोगों के जहन में बहुत अच्छा अपनी परछाई छोड़ जाते हैं। आइसक्रीम, फूल, ड्रेसिंग सेंस इनकी अच्छी होती है, उसके शौक़ होते हैं, यानी कि आइसक्रीम खाना इनको पसंद होता है और इनको गिफ्ट में अगर कोई ये चीज़ें देते तो ये काफ़ी इम्प्रेस होते हैं। बच्चों की किताबों की जल्द बहुत जल्दी रिपेयर करते हैं। ये जातक जो देखा है शुक्र दो वाले, ऐसे जातक वैसे कहा गया है कि ना नेवर जज a book from its cover, पर ऐसे जातक मोस्टली कई बार किताब सिर्फ उसका कवर देखकर खरीद लेते हैं। किताबों के जो कवर होते हैं, जो जिल्दें होती हैं, इनको बहुत अच्छी लगती हैं और कई बार इनको सजाते संवारते भी हैं। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो बालों के अलग अलग डिज़ाइन स्टाइल बनाने के शौकीन होते हैं। बालों का बड़ा ख्याल रखेंगे, कोई भी ऐड आई कि ये शैम्पू ये ट्राई करे तो वो ट्राई करते हैं और नर्वस हो जाएं कई बार तो इनका जो बालों में ज़्यादा हाथ जाता है, ये भी इनकी एक निशानी होती है। लिली के परफ्यूम, जैस्मिन के परफ्यूम, ऐसे इनके लिली के जैस्मिन के पाउडर घर पे आपको मिल जाएंगे। नैन नक्श इनके सुंदर होते हैं, आंखें जैसे कि पहले भी कहा बहुत सुंदर होती हैं। लग्जरी लाइफ पसंद करते हैं और प्रेजेंटेशन की बहुत अच्छी है, हर चीज़ को बहुत अच्छे से प्रेजेंट करने के शौकीन होते हैं, यूनिकनेस के शौकीन होते हैं। मिट्टी के काम में सोना होगा और सोने के काम में मिट्टी मिलेगी। भाइयों से या तो फ़ायदा नहीं होता या नुकसान होता है, तो भाइयों के साथ कोशिश करेगी अच्छा बना कर रखें। दो पाँच नौ बारह में राहु केतु तो ऐसा जातक पर स्त्री के चक्कर में बर्बाद हो जाता है। ईश्वर के अलावा किसी के आगे हाथ ना फैलाएं, गाय का घी मंदिर में दान करें और ये बहुत ही अच्छा और उत्तम उपाय है। शुक्र खाना नंबर दो में हो तो पत्नी घूमने फिरने की शौकीन होती है और फोर्थ House अगर अच्छा हो तो लक्ष्मी अवतार होगा। अगर फोर्थ House डिस्टर्ब है तो कई बार लक्ष्मी बैठेगी नहीं, यानी कि खड़ी लक्ष्मी होगी, पैसा आएगा जाएगा, आंधी की तरह आएगा, तूफान की तरह जाएगा। मंदा हो shukar दो खाना नंबर में, खाना नंबर दो में, तो ऐसे जातक के चेहरे पर पिंपल्स हो जाते हैं और जिनकी कई बार ये दवाई भी खाता है। तो यहाँ पर हम अंत में एक बार फिर से धन्यवाद करेंगे इन लोगों का। हमारे सामने जो नाम आप देख रहे हैं, इन सभी का काफ़ी योगदान रहा है इस नॉलेज को आप तक पहुँचाने के लिए। तो इन लोगों का तहे दिल से धन्यवाद और आपका भी इस वीडियो को सुनने के लिए, देखने के लिए थैंक यू सो मच.